Hello students, अभी एक्सरसाइज 4 पे जाते हैं। उसमें क्वेश्चन ये है 4u² square minus 8u दिया है। हमारा a का वैल्यू भी दिया है, b का वैल्यू भी दिया है, बट यहाँ पे c constant नहीं है। उसमें भी हम वेरिफिकेशन कर सकते हैं the relation between the zeros and the coefficient. Okay, अब इस सम्स में मैं ऐसे कर देती हूँ, p u is equal to 4u square minus 8u। अब इसका मैंने कॉमन निकालना है, 4u minus 8u यानी 4u का 4u upon u minus 2, okay, u minus 2 हो गया। अब माइनस है, इधर मैंने क्या है u plus हो गया, सॉरी यहाँ प्लस साइन था तो यहाँ पे प्लस होगा। ओके, u plus 2। अब इसको मैंने 0 कर दिया। ओके, अब मैंने इसको यहाँ 0 कर दिया। So when 4u is equal to, when 4u is equal to 0, 4u is equal to 0 होगा तो हमें क्या करना चाहिए, 0 का किस तरह आता है, it implies u is equal to 0 upon 4। 0 upon 4 का क्या है, 0 है, और ये क्या है मेरा अल्फा आ गया। ओके, ये मेरा b ले लिया मैंने। Okay, when u plus 2 is equal to 0, when u plus 2 is equal to 0, या मेरा u क्या हुआ है minus 2, that is my beta. Okay, alpha beta मैंने फाइंड कर दिया। अब इसमें मेरे को प्रोडक्ट और सम करना है जीरोस का, तो अभी यहाँ पे मैं वैल्यू निकाल देती हूँ। A मेरा क्या है 4 है, B क्या है 8 है, और C नहीं है तो मैंने 0 डाल दिया। अल्फा क्या है 0, बीटा क्या है -2। अब इससे हम sums of zeros find out करेंगे और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस फाइंड करेंगे। ओके, अब इस किस तरह करते हैं हम वो देखते हैं। अब यहाँ मैंने रब आउट कर दिया। अब सम ऑफ जीरोस का फॉर्मूला क्या है, sum of zeros is equal to minus b upon a. Sum of zero यानी alpha plus beta is equal to minus b upon a. Alpha क्या था 0 प्लस -2 is equal to b क्या है 8/4। ओके, 8/4, सॉरी इधर माइनस आएगा, मैं हमेशा भूल ही जाती हूँ वहाँ माइनस डालने के लिए। ओके, अब 0 प्लस -2 यानी 0 माइनस 2 क्या हुआ है, या -2 आ गया, is equal to 4 1 जा 4 2 जा, यानी इधर भी -2। सम ऑफ जीरोस मैंने निकाला, -2 वेरीफाई कर दिया। दोनों जगह अल्फा बीटा भी -2 है और बी मैं अपॉन ए बी -2 है। ओके, ये वेरीफाई हो गया। और मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट ढूंढ रही हूँ। Product of zeros is equal to c upon a. Okay, यहाँ क्या है 0 इंटू -2, सी क्या है 0 अपॉन 4। ओके, अब इधर देखो यहाँ पे 0 प्लस माइनस करेंगे तो भी 0 आता है, सो 0 प्लस करें तो भी 0 आता है, लेकिन यहाँ पे 0 इंटू -2 करते हो तो 0 ही आएगा और 0 डिवाइड बाई 4 करेंगे तो भी 0 आएगा। So hence we have proved that the product of 0 is also right. Okay, the same आ गया ये फोर्थ वाला सम्स, बहुत ही इजी सम्स था। ओके, अब इसी के साथ मैं फिफ्थ वाला भी समझा देती हूँ, वो भी इसी के तरह है, हमें उसमें कोई चेंजेस नहीं करना है। फिफ्थ का क्वेश्चन मैं लिख देती हूँ। टी स्क्वायर क्वेश्चन क्या था 15, टी स्क्वायर 15 दिया है। यहाँ पे हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन का ए भी दिया है और सी दिया है, और क्या नहीं दिया है हमें, बी नहीं दिया है। ओके, बी फाइंड करना है। अब यहाँ पे मैं क्या करूंगी, बी हमें नहीं दिया। ओके, अब PT is equal to t square minus 15। अब t square minus 15 is equal to 0 कर दिया। Okay, t square minus 15 is equal to 0 है। अब इसमें ये है t square a square minus b square क्या है हमारा, a square minus b square is equal to a plus b, a plus b, okay, a minus b. So यहाँ टी स्क्वायर मैंने लिख दिया है, टी स्क्वायर अब ये 15 दिया हुआ है। ओके, 15 दोनों साइड पे हम करेंगे तो a t square minus 15 whole root 15 square is equal to 0। Okay, यहाँ पे वो ही मैं बोला a square minus b square का फाइंड करना है, a square minus b square किस तरह है वो फाइंड करना है, a plus b a minus b. Okay, वैसे ही यहाँ पे t plus 15 और t minus root 15 is equal to 0। Okay, ये 0 मैंने निकाल दिया है। When T plus 15 is equal to 0, it implies t is equal to minus 1 root 15, minus root 15 हुआ है, वो क्या है मेरा अल्फा मैंने निकाल दिया है। अब मुझे बेटा निकालना है। So 1 when t minus root 15 is equal to 0, it implies 3 is equal to root 15, ये मेरा बेटा बन गया है। ओके, अल्फा बीटा मैंने बना दिया है, तो फिर मैं क्या करूंगी अभी इसका फॉर्मूलाज का, मैं अभी ये a square b a b का वैल्यू हम निकाल देते हैं, जहां a is equal to 1 है, b का वैल्यू नहीं दिया तो 0 है, तो c क्या है 15 है, वैसे ही c minus 15 है। ओके, माइनस 15, अल्फा मेरा क्या है रूट 15 माइनस और बेटा क्या है रूट 15। ओके, ये अभी इस तरह हम फाइंड करते हैं और इसमें हम sum of zeros and product of zeros देखते हैं। ओके स्टूडेंट्स, अब मैंने ये रब आउट कर दिया है सम ऑफ जीरोस और sum of zeros is equal to minus b upon a। Alpha मेरा क्या था प्लस 15 और बेटा मेरा क्या था, सॉरी माइनस प्लस 15, ये कर दिया, और बेटा क्या था 15। Okay, is equal to b क्या है 0 अपॉन ए क्या है 1। अब ये दोनों कैंसिल हो गया तो क्या आया 0 आ गया, इसमें बैलेंस नहीं रहा, 0 और 0 डिवाइड बाय 1 हो तो 0। हमने प्रूफ कर दिया सम ऑफ जीरोस क्या है 0 ही है। ओके, अब प्रोडक्ट ऑफ जीरो फाइंड करते हैं। और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, पिछले सम्स में हमने हमारा कांस्टेंट नहीं था। ओके, अब ये वाले सम्स में हमको b नहीं था, वहां पे हमने 0 डाल दिया। अब प्रोडक्ट क्या है a sorry alpha beta product is equal to c upon a, तो माइनस रूट 15 इंटू रूट 15, c क्या है माइनस 15 अपॉन ए क्या है 1। ओके, अभी यहाँ पे हम इस तरह करेंगे जहाँ ए रूट ए, अभी मैंने एग्जाम्पल में मैं दे दिया है, ये root a into root a करेंगे। रूट ए रूट ए क्या हो गया root a square, root a square. अब रूट ए स्क्वायर का मैं a into 1 upon 2 into 2 करूँ तो क्या आया ए आ गया। वैसे ही यहाँ पे भी 15 15 करूंगी मैं, यहाँ पे रूट 15 15 यहाँ पे 15 स्क्वायर हो गया, यानी इधर क्या आ गया है 15। ओके, सो ये माइनस है, यहाँ माइनस है तो -15 आ गया, इसमें भी 1 हो तो -15। सो प्रोडक्ट हमने क्या फाइंड वेरीफाई किया है, रिलेशनशिप का प्रोडक्ट -15। ओके, आपको समझ में आ गया होगा। अभी 2.2 का फर्स्ट क्वेश्चन में से लास्ट वाला सम्स बाकी है, वो मैं अगले वीडियो पे लूंगी। Till that, thank you.